गुड मॉर्निंग दोस्तों, आज हम बात करेंगे वेस्टीज के हेल्थ केर प्रॉड़क्ट फ्लैक सॉयल के बारे में हमारा दिल हमारे शरीर का एक महत्वपूर अंग है दिल शरीर में एक पंप की तरह काम करता है इसका काम होता है ऑक्सिजन और पोशक तत्वों को खून के माध्यम से बाकी अंगों तक पहुँचाना इस काम को सही से करने के लिए हमारे धमनियों का स्वस्त होना बहुत जरूरी होता है लेकिन आजकल की तेज रफतार जिंदगी में गलत खानपान, प्रदूशन और केमिकल्स के संपर्क में आने से हमारी धमनियों में कॉलिस्ट्रॉल जमने लगा है इसी वज़े से हमारे खून को बहने के लिए परियाबत जगा नहीं मिल पाती इसके परिणाम स्वरूप हमारे दिल के मान स्पेशियों में ज़्यादा दबाव पड़ता है जिनकी वज़े से उन्हें वही काम करने में ज्यादा मेहनत करनी पड़ती है इसी वज़े से हमें स्टैमिना की कमी महसूस होती है और ज्यादा थकान का अनुभव होता है इन चीजों को हम नजर अंदास करते रहते हैं और हमें blood pressure की समस्या होने लगती है ये बात तो आप सभी जानते हैं कि एक बार ब्लड प्रेशर की समस्या होने से हमें जीवन भर दवायों का सेवन करना पड़ता है ध्यान ना देने पे हमें दिल का दोरा यानि हार्ट अटैक का भी खतरा होता है अंजियोप्लास्टी और बाइपास सरजरी के बाद भी हमारे दिल की हालत पहले जैसे नहीं हो पाती इन सभी समस्याओं का समधान प्रकृती ने हमें 5000 साल पहले ही दे दिया है अगर हम फ्लैक्स ओईल यानि अलसी के तेल का सेवन लगतार करते हैं तो इसमें मौझूद ओमेगा 3 हमारे शरीर के कॉलिस्ट्रॉल को कम करता है और आगे जमने नहीं देता साल्मन मचली के तेल के मुकाबले अलसी के तेल में 50 प्रतीशत ज्यादा ओमेगा 3 और ओमेगा 6 पाया जाता है पोशक विशेशग्यों के अनुसार अच्छी सेहत के लिए फ्लैक्स ओईल का सेवन बहुत जरूरी है फ्लैक्स ओईल हमारे दिल और रक्स के संचार के लिए अच्छा है ये संतावन ओप्ती में मदद करता है उच्च बीपी कॉलेस्ट्रॉल को नियंतरित करता है आईए अब फ्लैक्स ओईल का एक डेमो देखते हैं ये है वेस्टीज का फ्लैक्स ओईल अब हम एक फ्लैक्स ओईल के अपस्यूल में पिन की मदद से एक छेद करते हैं और एक छोटा सा थर्मकॉल का टुकड़ा लेते हैं और फ्लैक्स ओईल को उसके ऊपर डाल देते हैं दोस्तों ये बात तो आप सभी जानते हैं कि थर्मकॉल की एक खासियत होती है कि ये कभी खराब नहीं होता सालू साल तक वैसा ही रहता है लेकिन जैसा कि आप देख सकते हैं कि फ्लैक्स ओईल को थर्मकॉल पे डालते ही कुछ रियाक्शन हो रहा है और देखते ही देखते इतना बड़ा थर्मकॉल का टुकड़ा गायव हो गया जिस तरह से फ्लैक्स ओईल ने इस थर्मकॉल को गलाया है ठीक उसी तरह फ्लाक सॉयल हमारे शरीर के कॉलिस्टरॉल को भी गलाता है और आप देख सकते हैं कि इस कैपसियूल में अभी भी काफी फ्लाक सॉयल बचा है तो ये था कमाल फ्लाक सॉयल का इस शमतकारी कैपसियूल के गुर्णतों आपने देख लिए अब इस कैपसियूल को अपनी जीवन का हिस्सा बनाएं और इसका लाब उठाएं आप एक फ्लाक सॉयल का कैपसियूल सुबह दोपैर शाम खाने के बाद ले सकते हैं अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इससे लाइक और शेर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें थैंक यू फर वाचिंग विश्यू वेल्थ